बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? तो बच्चों चैप्टर नंबर 21 nuclear physics का नेक्स्ट टॉपिक mass spectrograph हम शुरू करने जा रहे हैं। mass spectrograph से पहले आ, हमने isotopes के बारे में पढ़ा था और isotopes क्या थी यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि isotopes क्या है बेटा, कि atoms of same element having same atomic number but different mass number, जिनका एटॉमिक नंबर सेम हो बट मास नंबर डिफरेंट हो, या फिर जिनके नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम हो या नंबर ऑफ न्यूट्रॉन डिफरेंट हो, या फिर जिनकी केमिकल प्रॉपर्टीज सेम हो और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हो बेटा डिफरेंट हो। तो हमने यहाँ पर हीलियम की मिसाल ली थी, हाइड्रोजन की मिसाल ली थी और और भी एग्जांपल इसकी देखी थी। तो बच्चों अगर हम यहाँ पर isotopes की ही बात करें तो इनको एक दूसरे से सेपरेट करना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि जब हम किसी भी एलिमेंट को निकालते हैं ज़मीन से और फॉर्म में तो उसमें उसके तमाम isotopes पाए जाते हैं। मिसाल के तौर पे अगर मैं यूरेनियम की बात करूं तो यूरेनियम का अगर हमें एक और निकालते हैं पत्थर, यूरेनियम का एक स्टोन निकालते हैं ज़मीन से, तो उसमें यूरेनियम के तमाम isotopes पाए जाते हैं। अगर हम दो मेजर isotopes की बात करें, एक होता है यूरेनियम 238 और एक होता है यूरेनियम 235। इन दोनों के जो एटॉमिक नंबर तो 92, 92 हैं, लेकिन इनका मास नंबर डिफरेंट है। जो यूरेनियम 238 है बेटा, इसकी अबंडेंस जो होती है किसी भी रॉक में या कहीं किसी भी जगह पे वो होती है 99.3% और यूरेनियम 235 की अबंडेंस होती है 0.7%, मतलब इसकी मिकदार बहुत कम होती है। लेकिन अगर हमने न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज़ करना है यूरेनियम 235 को, यूरेनियम 238 की फिशन नहीं हो सकती, यूरेनियम 235 की हो सकती है डायरेक्ट फिशन। तो फिर फिशन करवाने के लिए, इसको न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज़ करने के लिए हमें इस यूरेनियम 235 को इससे अलग करना पड़ता है। तो इन, इन दोनों को आपस में सेपरेट करने के लिए एक दूसरे से, या किस, किसी और isotope को, कोई किसी और एलिमेंट का isotope को सेपरेट करने के लिए हम जो टेक्निक यूज़ करते हैं वो है mass spectrograph. हमने कल भी बात की थी क्योंकि इन isotopes की केमिकल प्रॉपर्टी सेम है तो इनको हम केमिकल मेथड के ज़रिए अलग नहीं कर सकते, इनको हम सेपरेट करने के लिए कोई फिजिकल मेथड ही यूज़ करेंगे, और वो फिजिकल मेथड क्या है बेटा, mass spectrograph. तो mass spectrograph पे चलते हैं जी, डेफिनेशन पे आ जाते हैं। It is a device which you which separate the isotopes, ठीक है, ये use to separate the isotopes. और ना सिर्फ ये isotope को सेपरेट करता है बल्कि क्या करता है, it can also determine the masses of isotopes very accurately, ये उनके मैसेज को भी डिटरमिन करता है। तो प्रिंसिपल क्या है इसका, ये isotopes को किस तरह सेपरेट करेगा, तो it uses electric and magnetic field to sort out isotopes according to their masses. Sort out कर लें या सेपरेट कर लें, मतलब ये electric और magnetic field को यूज़ करते हुए isotopes को सेपरेट करता है उनके मैसेज के हिसाब से। तो यहाँ पर मैंने एक बहुत ही सिंपल सी डायग्राम बनाई है जो कि हमें बुक के ऊपर भी नज़र आएगी। इसमें क्या है बेटा, ये आपको एक वैक्यूम चैम्बर नज़र आ रहा है ये वाला, और इस वैक्यूम चैम्बर में ये आपको कुछ डॉट्स नज़र आ रहे हैं। इन डॉट्स का क्या मतलब है कि हमने magnetic field अप्लाई की हुई है out of page. Magnetic field is applied out of page and यहाँ पर आपको बिल्कुल नीचे दो स्लिट्स नजर आ रही होंगी, slit S one and slit S two, और नीचे क्या लगा हुआ है बेटा, एक आयन सोर्स। हमने जिस भी isotope को सेपरेट करना है, जिसके, जिस एलिमेंट के isotope को सेपरेट करना है, उसको हम क्या करेंगे, वेपराइज करके इस स्लिट के अंदर, इस आयन सोर्स के अंदर क्या कर देंगे, फिल कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। और इस आयन सोर्स में जब फिल करेंगे तो यहाँ पर लगी हुई है बेटा slit S one and S two, जिनको हमने कनेक्ट किया है विद अ पोटेंशियल डिफरेंस भी बैटरी के साथ कनेक्ट किया हुआ है। तो होगा क्या बेटा, जब हम वेपर, वेपर की फॉर्म में उनको यहाँ पर रखेंगे, मतलब यूरेनियम है तो उसको हम पीस के वेपराइज फॉर्म में यहाँ पर फिल कर देंगे, नियोन है या जो सी भी चीज़ है, जो सा भी एलिमेंट है। तो जब वो स्लिट एस वन में से पास होंगे तो उनके ऊपर क्या आ जाएगा बेटा, पॉजिटिव charge आ जाएगा। तो वो जो पॉजिटिव charge आइंस हैं वो क्या होंगे, पॉजिटिव आइंस, वो जब इसमें से पास करेंगे उनके ऊपर पॉजिटिव charge आ जाएगा। और slit S one S two जो है उसको हमने चूंकि बैटरी के नेगेटिव पोटेंशियल से कनेक्ट किया हुआ है, नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया हुआ है, तो ये स्ट्रॉन्गली अट्रैक्ट होंगे टुवर्ड्स स्लिट, स्लिट एस टू और एक्सेलरेशन पकड़ेंगे। और एक्सेलरेशन पकड़ते हुए काइनेटिक एनर्जी गेन करते हुए वो इंटर हो जाएंगे बेटा अपने किस में, इस वैक्यूम चैम्बर में। और वैक्यूम चैम्बर चूंकि ये चार्ज पार्टिकल्स हैं, चार्जेस हैं, आइंस हैं, तो हमने पीछे चैप्टर 14 में भी पढ़ा है कि जब कोई भी चार्ज किसी magnetic field में इंटर हो तो by Fleming left hand rule, देखें इनकी वेलोसिटी की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है, आप left hand palm rule use करें, right, right hand palm rule use करें सॉरी, तो वेलोसिटी की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है, जो फिंगर्स हैं वो बी ऊपर की तरफ है, तो जो पाम है वो इस तरफ लगेगी। तो ये जो चार्जेस हैं ये सर्कल में रोटेट करना शुरू कर देंगे अकॉर्डिंग टू देयर मैसेज। अब चूंकि इनमें से, इनमें डिफरेंट isotopes हैं, कुछ का मैस कम है, कुछ का मैस ज़्यादा है, तो जिसका मैस कम है वो छोटा सर्कल बनाते हुए पहले आके गिरेगा डिटेक्टर में, जिसका मैस ज़्यादा है वो थोड़ा सा और आगे जाके गिरेगा, बड़ा रेडियस बनाएगा, और जिसका मैस सबसे ज़्यादा है वो और बड़ा रेडियस बनाएगा। बात समझ आ रही है? तो बात यह है कि डिटेक्टर में हमें तीन मुख्तलिफ जगहों पे तीन, अगर उसके तीन isotopes हैं, अगर isotope ज़्यादा है तो फिर हमें उतनी ही जगहों पे, अ, जो है वो डिटेक्टर में या मास कलेक्टर में हमें वो isotopes मिलना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ से हम देख लेते हैं इसका रेडियस आर वन है, R two and R three, mass M one, M two and M three. तो ज़रा हम इसकी, अ, वर्किंग पे देख लेते हैं, जो मैंने यहाँ पर जैसे कि आपको बताया है वो यहाँ पर लिखा भी हुआ है, इसकी थोड़ी सी मैथमेटिकल डेरिवेशन भी देख लेते हैं कि in ion source single positive ions are produced in vapour form, और यहाँ पर वेपर फॉर्म में प्रोड्यूस होंगे। These ions having charge positive E are accelerated towards through potential difference V between slit S one and S two. तो ये जो चार्जेस हैं ये एस वन और एस टू के दरमियान क्या होंगे, एक्सेलरेट होंगे, और जब एक्सेलरेट होंगे और एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन पकड़ते हुए किसमें एंटर हो जाएंगे, वैक्यूम चैम्बर में, तो उनकी जो वेलोसिटी होगी वो किस चीज़ पर डिपेंड करेगी। देखें जब वो एक्सेलरेशन पकड़ रहे होंगे तो उनकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही होगी और काइनेटिक एनर्जी में इजाफा हो रहा होगा। तो lose in potential energy is equal to gain in kinetic energy. Potential energy कैसी आती है बेटा? क्यू वी, यहाँ पर वी क्या है? ये वी अप्लाइड पोटेंशियल है, जिनकी वजह से वो क्या कर रहे हैं, अपनी पोटेंशियल एनर्जी को लूज कर रहे हैं। और gain in kinetic energy one over two M V square. अब क्यू को सिंपली हम यहाँ पर ई से रिप्लेस करते हैं, Q V is equal to one over two M V square. तो टू इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा बेटा और एम इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो यहाँ से हम इनकी वेलोसिटी निकाल लेते हैं, टू इधर आके मल्टीप्लाई तो टू ई वी और एम सिंपली आके इधर डिवाइड हो गया, इज इक्वल टू क्या आ गया, वी स्क्वायर। तो बेटा यहाँ से अगर दोनों तरफ मैं स्क्वायर रूट ले लूँ तो वी किसके बराबर आएगा, velocity is equal to two E applied potential V divide by M square root. यहाँ पर ये वी वेलोसिटी है और ये वी क्या है बेटा, अप्लाइड पोटेंशियल है। तो इस वेलोसिटी की वैल्यू को मैं कह देता हूँ क्वेश्चन नंबर वन। नाउ जैसे ही ये, अ, isotopes जो हैं, ये जो आइंस हैं, इंटर होंगे magnetic field में, तो अभी हमने देखा है कि magnetic field की ये खासियत है कि वो चार्जेस को सर्कल में, दायरे में घुमाना शुरू कर देती है। तो आपको यहाँ पर सेमी सर्कल्स नज़र आ रहे हैं, तो वो, अ, जो magnetic field इनको सर्कल में रोटेट करवा रही है, इनको घुमा रही है, तो बेटा वो तो magnetic field कर रही है, इनको सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रही है। किसी भी, अ, बॉडी को या किसी भी पार्टिकल को दायरे में घूमने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स रिक्वायर होती है बेटा। तो यहाँ पर क्या आएगा फिर कि हमारे पास जो मैग्नेटिक फोर्स है will provide us centripetal force to these ions. तो मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू क्या होती है बेटा, Q into V cross B या Q V B sine theta होता है, is equal to F C. Centripetal force क्या बेटा, M V square over R. अगर आप यहाँ से, अ, ख़त्म करें जनाब क्रॉस का साइन तो क्या आ जाएगा, V B sine theta, sine ninety degree है बेटा। देखो वेलोसिटी ऊपर की तरफ है जा रही है और magnetic field यूं आउट ऑफ पेज है, तो magnetic field की डायरेक्शन इधर है, वेलोसिटी की डायरेक्शन जो है बेटा वो इधर है। तो अगर आप गौर करें तो इनके दरमियान एंगल क्या है बेटा, नाइन्टी डिग्री है। तो साइन क्या आ जाएगा यहाँ पर, नाइन्टी डिग्री आ जाएगा, is equal to M V square over R. Sine ninety one होता है, ये वी से एक वी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं जी बेटा, Q V B sine ninety one हो गया तो वो आ गया M V square over R. यहाँ से वी से एक वी क्या हो गया, कैंसिल। क्यू को हम रिप्लेस करते हैं ई से, तो E B is equal to क्या आ गया, एम वी ओवर आर। चूँकि हमने मैस को निकालना है यहाँ पर, तो आर इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और वी इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो E B R over V is equal to M, या फिर क्या आएगा बेटा, M is equal to E B R over V. हमने चूँकि मैसेज को अलग करना है, सेपरेट करना है बेटा, तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए जनाब चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन या चार्ज उनके ऊपर कितना है, magnetic field की वैल्यू वो भी पता होगी, रेडियस, और नीचे सबसे अहम चीज़ उनकी वेलोसिटी। वेलोसिटी की वैल्यू पीछे हमने निकाली है, वो क्या थी बेटा, इक्वेशन नंबर वन जो हमने कहा है, जिसको E B R over V की वैल्यू क्या पीछे निकाली है, two E V over M square root. अब यहाँ पर भी एम है, ये भी एम है, तो दोनों को फिर टैकल करने के लिए, सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या कर लेते हैं, दोनों तरफ ले लेते हैं स्क्वायर।
तो सिंपल क्या आ जाएगा, M square is equal to E square B square R square over, देखो ये स्क्वायर रूट स्क्वायर से ख़त्म हो जाएगा, तो two E V over M. अब ये एम सिंपली ऊपर चला जाएगा बेटा, तो M square is equal to E square B square R square over two E V into M. अब ये जो एम है ये क्या होगा बेटा, एम से हो जाएगा कैंसिल, तो एम इज इक्वल टू क्या आएगा, ई स्क्वायर। अच्छा यहाँ से ई से एक ई भी कैंसिल हो जाएगा, तो यही खत्म हो गया इधर से, E B square R square over two V. इसको ज़रा मैं इधर लिख लेता हूँ और फिर इनको देखते हैं कि इसका मतलब क्या है। M is equal to E B square R square over two V. अब यहाँ पर अगर मैं ई को कांस्टेंट कर दूँ, ई कांस्टेंट ही है बेटा, हमारी अप्लाइड magnetic field को भी हम अगर हम कांस्टेंट रख दें, टू को कांस्टेंट रख दें, वी को कांस्टेंट रख दें, तो ये सारी चीज़ें अगर मैं कांस्टेंट कर दूं तो m किसके बराबर आएगा, m is equal to constant into R square, तो m will be directly proportional to R square. जो isotope जो चार्ज बड़ा रेडियस बनाएगा इसका मतलब उसका मैस क्या होगा, ज़्यादा होगा, और जो छोटा रेडियस बनाएगा उसका मैस क्या होगा, कम होगा, जैसे कि पीछे हमने देखा है। ये अगर हम यहाँ से देखें दोबारा फिर कि जो जिसका रेडियस छोटा बन रहा है इसका मतलब उसका मैस नंबर कम है, जिसका रेडियस बड़ा बन रहा है इसका मतलब उसका मैस नंबर ज़्यादा है, और जिसका और बड़ा रेडियस बन रहा है इसका मतलब उसका मैस नंबर और भी ज़्यादा है। अच्छा, एक तो बात ये होगी। दूसरी बात यह है कि अकॉर्डिंग टू बुक चलते हैं बेटा, यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम इन चीज़ों को कांस्टेंट कर देते हैं, E R square over two V को कांस्टेंट करते हैं। जब इनको कांस्टेंट हम करेंगे तो M will be directly proportional किसके आएगा, बी स्क्वायर के। अब इसका क्या मतलब है, देखें अगर डिटेक्टर में हमें एक ही पर्टिकुलर मैस चाहिए, सपोज करें हमें ये वाला मैस चाहिए, ये वाला चाहिए, ये वाला चाहिए, तो हम क्या करेंगे, अपनी बी को जो है वो चेंज करेंगे। मैं magnetic field की वैल्यू जितनी ज़्यादा करूँगा तो उतना बड़ा जो मैस है हमारे डिटेक्टर पे आना शुरू हो जाएगा और बाकी मैस जो इर्द गिर्द गिरना शुरू हो जाएंगे। बाकी समझ आ रही है बेटा? तो बी को एडजस्ट करके हम क्या करेंगे, अपने मैस को, अपने पर्टिकुलर मैस को डिटेक्टर के ऊपर हासिल करेंगे। सपोज करें मैंने इस मैस को हासिल करना, अगर मैं बी की वैल्यू को कम कर देता हूँ तो ये मैस आगे जाके गिर जाएगा। अगर मैं बी की वैल्यू को ज़्यादा कर देता हूँ तो बी अगर ज़्यादा होगी तो मैग्नेटिक फोर्स बढ़ेगी, जिसकी वजह से ये मैस और बेंड होगा और वो पर्टिकुलर डिटेक्टर में आके गिरना शुरू हो जाएगा। तो बी को चेंज करने से हम अपने पर्टिकुलर मैस को जो है वो हासिल कर सकते हैं। अच्छा, इसी रिलेशन से हम एक और चीज़ भी निकाल सकते हैं। देखें अगर इस, इस रिलेशन को मैं दोबारा फिर लिखता हूँ, m is equal to E B square R square over two V. अगर मैं इस ई को इधर ही रहने दूँ, टू we इधर आ जाए और बी स्क्वायर आर स्क्वायर इधर आ जाए, तो एम इधर आके डिवाइड हो जाएगा। मतलब टू we को ऊपर ले आओ इधर और बी स्क्वायर आर स्क्वायर को नीचे ले आओ तो एम इधर आ जाएगा। तो two V over B square R square is equal to E over M, या फिर simple E over M is equal to two V over B square R square. तो हम चार्जेस की charge to mass ratio भी निकाल सकते हैं by using mass spectrograph, E over M find कर सकते हैं।
फिर एक और बात है इसमें बेटा कि जो हमारे पास अबंडेंस है इनकी, देखें अगर हमने तीन डिफरेंट जगहों पे इनको कलेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर एक कलेक्टर लगा दिया मैंने, एक कलेक्टर यहाँ पर लगा दिया है, एक कलेक्टर यहाँ पर लगा दिया है। तो कुछ isotopes की, जैसे मैंने वो यूरेनियम की मिसाल दी है आपको कि यूरेनियम की जो अबंडेंस है 238 की वो 99.3% है और यूरेनियम 235 की जो अबंडेंस है वो 0.7% है। तो अगर हम यहाँ पर दो isotopes ले रहे हैं, मतलब यूरेनियम की मिसाल ले रहे हैं, तो यूरेनियम 238 का मैस ज़्यादा है, तो ये जो दूसरे वाला कलेक्टर है ये जल्दी भर जाएगा, मतलब ये ज़्यादा पीक शो करेगा ग्राफ के ऊपर। और जो 0.7 वाला है, ये वाला है छोटा जिसका मैस है, इसको इसकी पीक्स जो होंगी बहुत कम होंगी। ये जो डिटेक्टर है बेटा आगे एम्पलीफायर और काउंटर के साथ कनेक्ट होता है, और काउंटर जो होता है वो क्या करता है, हमें पीक्स की फॉर्म में शो करता है कि किसकी अबंडेंस ज़्यादा है और किसकी अबंडेंस कम है। जिसकी पीक बड़ी बनेगी उसकी अबंडेंस ज़्यादा होगी और जिसकी पीक छोटी बनेगी उसकी अबंडेंस क्या होगी, कम होगी। तो बुक में वो मिसाल दे रहा है नियॉन की। तो नियॉन के केस में जो हमें डिटेक्टर के साथ जो हमने काउंटर लगाया है वो जो ग्राफ बनाएगा वो कुछ इस तरह बनाएगा। जी को हम लेता है वो along X axis and relative abundance को लेता है या उसकी इंटेंसिटी को लेता है वो अलोंग वाई एक्सिस। तो आपको कुछ इस तरह की पीक शो होंगी, एक बहुत बड़ी पीक, देन बहुत small peak and then middle peak. ये होगा नियॉन 20, दिस इज 21 एंड दिस इज 22। क्या हमें मिल रहा है इस पीक को देखे क्या पता चल रहा है बेटा कि जो नियॉन 20 है इसकी अबंडेंस सबसे ज़्यादा है, नियॉन 21 की अबंडेंस बहुत कम है और 22 की इनके मतलब दरमियान थोड़ी सी ज़्यादा है। तो पीरियोडिक टेबल के ऊपर सिर्फ वही एलिमेंट शो होगा जिसकी अबंडेंस सबसे ज़्यादा होगी और बाकी isotopes उसके साथ फिर जो भी हैं वो उनको हम देखेंगे। खैर, तो ये था बेटा हमारे पास mass spectrograph का टॉपिक। इसको आपने अच्छे से देखना है, सुनना है और अगर कोई भी क्वेश्चन है बेटा तो आप लोग पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट हम टॉपिक पढ़ेंगे mass defect and binding energy, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।